वेल्कम तु दुनिय अपिर्सोड तो आज के इस वीडियो के अंदर आज आज में आपके अंबॉक्संग एंड फुल डीटेल रिविए काने वाले हमारे पास यहां पे एक नूली लॉंच टी डेबलियो साया हुआ है लेकिन यह आता है जिसके बोड के दरों से आने वाला ब के लिए बैस रहेगा बताएंगा आज के इस वीडियो के अंदर हमारे चाहँ को सब्सक्रेब करके बैल नोड विक्सिंट को अल का लिजे क्योंकि हम इसी तारगा जो टैक ओफ रिटिर्स कॉंटें लेके आते रहेते हैं और इस वीडिक जो में पर शुरू क्या लेते हैं इस वीडिक बैकिंग को देखे लेते तो बॉक्स पैकिंग को जिस तरह आपको देखना मेल जाते है बोट एडपस 161 की ब्रैंडिंग मिल जागी एरबट्स और केस की इमेज मिलते है अपको और टोटल प्लेबेक टाम 50 आउस का में देका फोर मैक्स विद एनक्स टेक्नोल दिखके चाहिए बहुत-ही जद्धा लाइटवेट फील आपको दे रहे जिसकी जद्धा हवी फील आपको दे रहे नहीं है और यहां पको पूरा कि की दाकशी पोर्ट के अंदर डालके इसको करे कर सकता है एसो कोई दिक्कत आपको आएगी नहीं है जिसकी लिड को open करती है जिसकी यहां पर एरबर्स का looks कुछ इस तरह आपको दिखने मल जाता है silver और black dual tone के साथ यहां पर आ जाता है लिड आपको spring loaded मिलता है जिसकी one end से open and close कर पाऊगे ऐसो कोई भी lose नहीं है right or left का symbol दिखने क्लिए मिलता है जिसकी अरबर्स को हम शेक करके दिखेंगे जिसकी जो से शेक करते तो magnet उतना strong यह आप आपको मिलता नहीं है जिसकी अरबर्स का तो शेक करते है तो गिर जाता है drivers की बात करेजिए तो drivers कुछ इस तरह का आपको दिखने मिल जाते है बोड के ब्रैंडिंग मिल चाहिए और राइट और लिफ्ट का आपको बैचिंग मिलता है LED notifications, lights, stem design के साथ आता है यहाँ पे अपको matte finish मिलते है, glossy मिलेगी आपको यहाँ पे और tip silicone के मिलती है charging pins कुछ इस तरह का आपको मिल चाहिए weight की बात करीजिए ज्यादा weight इसके अपको बिलकुल भी मिलता नहीं है बहुत ही ज्यादा lightweight के साथ यह आपको earbuds दिखने के लिए मिल जाता है type A to type C cable मिल चाहिए और extra tip मिल चाहिए warranty card, user manual guide, stickers और यहाँ पे आपको boat head का sticker मिलता है Bluetooth version 5.3 के साथ आता है कोई भी आपको latest version इसके अंदर आपको मिलता नहीं है जिसके TWS के अंदर old version मिलता है आपको एक्जक्ट आपको 10 meters तक के range मिले की नहीं 1 meters के अंदर यहाँ यहाँ पर use कर सकते इस TWS को Bluetooth को यहाँ पर enable कर लीजे मैंने पहले से इसको connect करके रखा था जिसकी TWS को अभी के लिए connect है जिसकी यहाँ यहाँ पर आ चुका है Adopts 161 करके और SBC अभी इसका active है और 100% battery show कर रही है हम डिटर्स के अंदर जाएंगे तो use high quality audio को enable कर लेते AAC codec यहाँ पर आपका active हो जाएगा अनिक फीटी आपको अच्छी मिलती है लेकिन आप one meter सक के range के अंदर use करो जिसकी इस TWS को sound performance को लिके बात करीज जाए तो इसके अंदर आपको 13 mm के आपको driver मिलता है और signature sound provide करता है sound quality को लिके बात करीजे ना must sound quality जो ना यह आपको airburst निकल कर दे रहा है जिसकी लगबक से में यहां पे जो ना two hours से इस airburst के तुरू मैं यहां पे सुन रहा हूं लगबक से तो मुझे ऐसे कोई भी दिक्कत आई ने sound quality के अंदर काफी क्रिस्प आपको sound quality मिलेच आती है इस airburst की और ट्रेबल्स ओकल्स इडोबेटर सेपरेशन उसको लिके बात करें जो तो वो सब clear मिलता है और इस प्राइस द्रेंज के अंदर आने वारी जो TWS के अंदर sound अच्छी नहीं आती है जिसकी 999 रुपस से सहम देखे जाए तो लिकिन इसके अंदर आपको काफी better sound quality निकल कर दे है और earbuds के अंदर आपको 40MHK बैटर मिलती है और इसके अंदर आपको SF charging का support मिलता है जिसके आप यहाँ पर 10 minutes में charge कर लेते हैं तो 120 minutes का playback यहाँ आपको मिल जाएगा और fully charge करने के लिए जिपको 1.5 hours charging पर लगाना पड़ेगा तब जाके आपको 50 hours का playback यहाँ जाएगा और इसके अंदर हम देखे जाए तो इसका backups का फे सुपब यहाँ पर आपको मलता है अभी के लिए यहाँ पर हम जो इस TWS के तुरु जो ना live audio quality जो यहाँ पर test कहने वाले है और इसके अंदर आपको quad mic with the NX technology के साथ यहाँ पर आ जाता है और inbuilt इसके अंदर आपको four mic मिलता है noise crystal clear calling feature skin rap को मिलता है लेकिन यहाँ पर आप जोना एक छोट इसी live audio sample सुन जीशे लेकिन कितनी milliseconds के latency है काभी भी missions नहीं किया गया है जिसके आप जोना right side के earbuds को long press करके रखते तो आपका जो beast mode यहाँ पर enable हो जाते है लेकिन यहाँ पर चोटी से सेंपल सुन लीचे latency कर पर इसका हम यहाँ पर gaming performance गोली के बात करीजाए तो काफी better response आपको निकल कर देता है जिसकी TWS और इसका जो हमें गोली का fire sound और step sound के बात करीजी तो आपको काफी pop-allly सुनाई देता है कोई भी lag हो जाता है और आप 100% all-in बार भी आप एक गेम खिल लेते तो आईसो कोई दिक्कत आईगे नहीं है काफी better response आपको निकल कर देता है गेम अगर दे खिलते बाक और जिसके आप बीजाए माई गेम कॉल अब्डेटी जिस गेम जो नहीं मस तरिक्स कर सकते है इस यह अरबट्स के दुरू ऐसे कोई दिक्कत आईगे नहीं गेम अगरा खिल लेते वाग के बाद करिए को दो सेंसर के बाद करीजाए तो राइट सेट के आरबट्स उदबल करना पड़ेगा वही बैक प्रैइस स्उग पर है बेलेंस साउंड और सब्सक्राइब को मलता है और लेकिन आप यह लेना चाहते है बोर्ट एडप्स 161 न्यूली लॉंच टी डव्ली आस लेना चाहते है आप डेफिनिटली इसको पर्चिस का लीचे 999 रुपक से अपसे काफी बेटर आपको यह टी डव्ली आस ते क्या मलता है गेमिंग पॉफ्रमेंस काफी बेटर है कॉमफर्ट पर काफी अच्छा है साउंड कॉलिटी पर काफी अच्छे मिलती है और बैटर बेकवस पर काफी मस्ट आपको मिल जाता है जिसकी और लेना चाहते हैं अब यह पर्चिस कर सकते हैं लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सकेंदर एविलिबस मिल जागी है उनको आल करके ही जाना जिसकी थोड़ी से वीडियो हो जाती है तो अब तक के लिए हम मिलते हैं कुछों नेक्स एपिसोड सा तब तक के लिए बाई दुस्तों